प्रीति अपनी कुछ सहेलियों के साथ गली में खेल रही होती है। तभी उसकी सहेली के घर आई उसकी बुआ की लड़की उसे बोलती है।
कितनी सांवली लड़की है ये, तुम सबके बीच में अलग से ही चमक रही है। ऐसे मत बोल, बुरा मान जाएगी। इसमें बुरा मानने वाली कौन सी बात है? अगर वो सांवली है तो सांवली है ही ना।
अपने आसपास की लड़कियों की ऐसी बातें सुनकर प्रीति के मन में कभी कभी ये विचार आता कि वो इतनी सांवली क्यों है। धीरे धीरे प्रीति की शादी की उम्र हो जाती है। उसके घर वाले उसके लिए लड़का देखने लगते हैं।
प्रीति, सुनो, इधर आओ। कल तुम्हें देखने के लिए एक लड़का आ रहा है, इसलिए तुम एक काम करो, ये उपटन मैंने तुम्हारे लिए बनाया है, इसे लगाकर थोड़ी देर बाद चेहरा धो लेना, तुम्हारा सांवलापन थोड़ा कम दिखाई देगा। ये कैसी बातें कर रही हो माँ? तुम मेरी माँ होकर भी मुझे मेरे सांवले रंग का ताना दे रही हो? ताना नहीं दे रही हूँ, बस ये कह रही हूँ कि सांवला रंग थोड़ा कम हो जाएगा। कोई भी सबसे पहले आपके चेहरे को ही देखता है, गुण संस्कार बाद में आते हैं।
प्रीति कुछ नहीं कहती। माँ के हाथ से उपटन लेकर वो अपने कमरे में चली जाती है। तभी प्रीति के पापा घर आ जाते हैं और उसकी माँ को बोलते हैं, तुमने प्रीति को बता दिया ना कि कल उसे देखने वाले आ रहे हैं? अगर हमारी प्रीति का रंग थोड़ा साफ होता तो अभी तक उसकी शादी हो जाती। मैं तो थक गया हूं अब। हर हफ्ते कोई न कोई प्रीति को देखने आता है और रिजेक्ट करके चला जाता है।
बस कल जो आ रहे हैं माता रानी कृपा करे, वो प्रीति को पसंद कर लें।
प्रीति अपने सांवले रंग को लेकर फिर दुखी हो जाती है। उसे रोज रोज इस तरह लोगों के सामने चाय पानी ले जाना अच्छा नहीं लग रहा था।
मेरे सांवलेपन को लेकर सभी मुझे कोसते रहते हैं। क्या सांवला रंग इतना बुरा होता है? होता ही होगा, तभी तो माँ मुझे किसी भी शादी फंक्शन में नहीं लेकर जाती।
अगले दिन प्रीति को देखने वाले आते हैं और वो भी प्रीति को रिजेक्ट करके चले जाते हैं। प्रीति को बहुत बुरा लगता है, पर अब किया भी क्या जा सकता था।
आज भी लड़के वाले ना करके चले गए। मुझे तो समझ नहीं आता कि इस रंग का इतना इशू क्यों बना लेते हैं लोग।
एक महीने तक प्रीति को देखने कोई नहीं आता। प्रीति भी चैन की सांस लेती है कि रोज रोज ड्रामा नहीं करना पड़ता। फिर एक रोज उसकी रिश्तेदार उसके घर आती है।
अरे चांदनी बहन, बड़े दिनों बाद आना हुआ। सब घर में कुशल पूर्वक तो है ना? माता रानी की कृपा है बस, तू बता कैसी है?
सब ठीक ही है। चांदनी अब क्या बताऊँ? क्या हुआ? तेरा मुँह क्यों लटका हुआ है? सुन चांदनी, तेरी तो बहुत जगह जान पहचान है। तू कोई रिश्ता बताना हमारी प्रीति के लिए। तुझसे झूठ नहीं कहूँगी। रिश्ते तो बहुत आते हैं, पर उसके सावले रंग की वजह से मना हो जाते हैं। अच्छा तो तू इस वजह से परेशान है? चल फ़िक्र मत कर, मेरी नज़र में एक रिश्ता है। मैं उन लोगों से बात करती हूँ, फिर तुझे बताऊँगी।
चांदनी नाश्ता पानी करके चली जाती है। दूसरे दिन वो फ़ोन करके प्रीति की माँ को बोलती है।
हेलो बहन, कैसी हो? हेलो हाँ मैं ठीक हूँ चांदनी। तूने बात करी उन लोगों से? बात की है, तभी तो तुझे फ़ोन लगाया है। सुन, वो कल प्रीति को देखने आएँगे। कल ही? इतनी जल्दी? भाई, मैंने बात करी, उन्होंने मुझे टाइम दिया, मैंने तुझे बता दिया। अब तुझे जल्दी लग रही है तो मैं क्या कर सकती हूँ? कहे तो मना कर दूँ। नहीं नहीं, उन्हें बोल दे, वो आ जाएँ, मैं तैयारी कर लूँगी।
और वो प्रीति के पापा को फ़ोन करके बताती है।
सुनो जी, कल प्रीति को देखने वाले आ रहे हैं, आप कुछ मिठाइयाँ और नमकीन लेते आना।
कौन है? कुछ पता किया तूने?
चांदनी ने रिश्ता बताया है, जो तुमसे सामान मंगवाया है, बस वो लेकर घर आ जाना।
अगले दिन प्रीति को देखने वाले घर आते हैं। लड़के का नाम समीर होता है और उसके साथ में उसकी माँ और पापा आए होते हैं। प्रीति सबके लिए चाय लेकर आती है। जैसे वो चाय कप में डालती है, समीर को प्रीति एक नज़र में ही बहुत अच्छी लगती है। पर समीर की माँ,
देखो बहन जी, बुरा नहीं मानना, पर आपकी लड़की कुछ ज़्यादा सावली नहीं है। बहन जी, ये तो भगवान की लीला होती है, वरना हमारी प्रीति में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। बहुत ही समझदार और सुगढ़ है, और पढ़ाई में तो हमेशा से ही अव्वल रही है।
तभी समीर अपनी माँ के कान में कुछ कहता है
ठीक है बहन जी, हम आपको घर जाकर बताते हैं।
और वो सब लोग वहाँ से चले जाते हैं। माँ, माना कि प्रीति सांवली है, लेकिन मुझे वो लड़की अच्छी लगी। उसके चेहरे पर एक सच्चाई थी। वो देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा माँ, और मैं इसी लड़की से शादी करना चाहता हूँ बस। समीर सही कह रहा है, मुझे भी लड़की बहुत अच्छी लगी वैसे।
पर सब रिश्तेदार क्या कहेंगे, एक लौता लड़का है और उसके लिए भी इतनी सावली लड़की ढूंढी।
माँ, उसको मेरे साथ सारी ज़िंदगी रहना है और मुझे उसके साथ। रिश्तेदार कहाँ से आ गए बीच में? आप बस उन लोगों को हाँ कह दो। मैं शादी करूँगा तो प्रीति से ही करूँगा बस। बेटे की बात सुनकर उसकी माँ क्या कर सकती थी? वो शाम को फ़ोन करके प्रीति की माँ को बोलती है।
हेलो, बहन जी, मिठाई बंटवाओ, मेरे बेटे को आपकी बेटी बहुत अच्छी लगी। जल्दी ही शादी की तारीख निकालकर आपसे बात करूँगी।
फिर जल्दी ही शहनाई बजती है और प्रीति और समीर की शादी हो जाती है। प्रीति, तुम बहुत सुंदर लग रही हो।
समीर, एक बात पूछूँ, आप बताएँगे?
हाँ प्रीति देखो, तुम्हें पूछने की ज़रूरत नहीं। मैं जानता हूँ कि तुम क्या पूछने वाली हो। कहो तुम्हें बता दूँ कि मैंने तुम्हें इसलिए पसंद किया क्योंकि तुम बहुत ही सादा हो और मुझे तुम्हारी सादगी पसंद आई। यह सुनकर प्रीति बहुत खुश होती है और अगले दिन
अब पड़ोसन आकर मुँह दिखाई की रस्म करेगी। मेरे को तो बड़ी शर्म आ रही है, कितनी सांवली बहू पसंद करी है, सभी ताने मारेंगी।
कैसी बात कर रही हो? तुम रस्म की तैयारी करो। जो जो बोलता है उसे बोलने दो। पड़ोसन आकर प्रीति को देखती है और दबे दबे शब्दों में समीर की पसंद पर हंसती है और बातें करती है। एक दो तो प्रीति के मुँह पर ही बोल देती हैं।
क्या हुआ समीर की माँ, तू क्या बहू अंधेरे में देखने गई थी? अरे बहू पसंद करते समय ये भी देखते हैं कि आगे आने वाले बच्चे किस रंग के पैदा होंगे। अब मैं क्या करूँ बहन, आजकल के बच्चे अपने माँ बाप की सुनते ही कहाँ हैं। ये तो समीर की पसंद है।
मुँह दिखाई की रस्म के बाद सब चले जाते हैं। तब प्रीति के सामने ही
उफ, कितनी बेइज्जती महसूस हो रही है मुझे। और प्रीति, जरा सा क्रीम पाउडर ज़्यादा नहीं लगा सकती थी। चल जा, हो गई रस्म, अब जाकर बैठ अपने कमरे में।
नई नवेली प्रीति अपने रंग की वजह से फिर शर्मिंदा होती है और रोने लगती है। तभी समीर आता है। ओहो तो मोहतरमा जी, यहाँ बैठकर रो रही हैं।
आपको भी शर्म आएगी ना अपने दोस्तों से मिलवाते हुए मुझे।
हम्म देखो तुम्हें मैंने पसंद किया है तो तुम्हें किसी के भी सवाल का जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम मेरे दिल को बहुत सुंदर लगती हो, समझी तुम? अब जल्दी से ही आँसू पोछो, क्योंकि मैं कभी भी तुम्हारी आँखों में आँसू नहीं देखना चाहता। और इसी तरह दिन बीतने लगते हैं। प्रीति की सास सांवलेपन के ताने देती रहती है।
ये कैसी चाय बनाई है तुमने, बिल्कुल अपने रंग जैसी।
कभी कभी कहती थी इधर उधर मेरे सामने इस तरह मत घूमा कर, तुझे देखकर ही मेरे दिल में खौफ हो जाता है। और कई बार ये बातें समीर भी सुन लेता है, पर वो अपनी माँ का स्वभाव जानता था, इसलिए वो उनसे बहस नहीं करना चाहता था। एक रात अचानक बारिश आती है और सुबह के टाइम समीर की माँ बाहर गार्डन में सफ़ाई करने जाती है और तभी बहुत तेज फिसल जाती है।
हाय रे मैया, मेरी तो कमर टूट गई।
समीर भाग के जाता है और अपनी माँ को उठाता है और फिर गाड़ी में बिठाकर हॉस्पिटल लेकर जाता है। प्रीति और उसका पापा भी साथ में होता है। डॉक्टर देखने के बाद बोलते हैं कि इनके पैर में फ्रैक्चर आया है, तो अभी दो तीन दिन हॉस्पिटल में ही रुकेंगी।
पापा जी, आप और समीर घर चले जाओ, मम्मी की देखभाल मैं कर लूँगी।
नहीं नहीं बहू, तुम घर जाओ, मैं यहाँ रुक सकता हूँ। नहीं पापा, प्रीति सही कह रही है, ये केबिन लेडीज़ का है, उसी का रुकना ठीक रहेगा। मिलने वाले टाइम पर हम आ जाएँगे। और प्रीति, किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो मुझे फ़ोन कर देना, मैं तुरंत आ जाऊँगा।
ठीक है, मैं मम्मी जी को देख लेती हूँ।
प्रीति दो दिन हॉस्पिटल में रहकर अपनी सास की बहुत सेवा करती है। यह देख के उसकी सास भी शर्मिंदा होती है। अगले दिन समीर अपनी माँ को लेकर घर आ जाता है। घर आकर भी प्रीति अपने सास की बहुत सेवा करती है और एक ही हफ़्ते में वो धीरे धीरे चलने लगती है और उसी दिन शाम को
प्रीति बेटा इधर आ, मैं अपने व्यवहार के लिए बहुत शर्मिंदा हूँ तुझसे। मैंने हमेशा तेरे रंग को बहुत ताने दिए, पर तूने जिस तरह से मेरी सेवा की है, मैं जान गई हूँ कि गोरा काला कुछ नहीं होता, सबसे अच्छा होता है अच्छे दिल का होना, जो कि तुम्हारे अंदर है।
समीर ये बातें सुन लेता है और अपनी माँ के पास जाकर बैठ जाता है।
मैं मम्मी जी के लिए सूप बनाकर लाती हूँ और आपके लिए चाय।
प्रीति के जाने के बाद समीर की माँ उससे कहती है,
बेटा, मुझे तुझसे कुछ कहना है।
हाँ माँ, बोलो ना।
मुझे तुम्हारी पसंद पर नाज है। मैंने प्रीति को बहुत भला बुरा कहा, लेकिन उस लड़की ने आज तक कभी मुझे पलटकर जवाब नहीं दिया।
मैं सब जानता हूँ माँ, मैंने भी कई बार आपको उसको ताने देते हुए सुना है, पर तुम यकीन नहीं करोगी कि प्रीति ने आज तक मुझे कभी भी आपके बारे में कुछ नहीं कहा।
प्रीति, मुझे माफ कर दो, मेरा रवैया तुम्हारे साथ सही नहीं था, पर आज मैं जान गई हूँ कि तुम बहुत अच्छी लड़की हो और मुझे बहुत खुशी है कि तुम मेरी बहू हो।
और उसके बाद सब लोग खुशी खुशी रहने लगते हैं।
कुछ लोगों के लिए गरीबी एक अभिशाप होती है। गरीबी मरने तक उन लोगों का पीछा नहीं छोड़ती। उन्हीं लोगों में से एक थी मटकी। मटकी एक बहुत ही गरीब लड़की थी। उसके माँ बाप बूढ़े हो चुके थे। मटकी अब शादी के लायक हो गई थी। उसके बूढ़े माँ बाप को उसकी शादी की चिंता खाई जा रही थी, क्योंकि गाँव वाले भी अब उन्हें ताना मारने लगे थे कि जवान लड़की को घर पर बैठा कर रखा है। एक बार की बात है, मटकी की माँ मटकी से कहती है, देख मटकी, अब तू शादी के लायक हो गई है। तेरे पिताजी तेरे लिए लड़का देखने के लिए गए हैं। लेकिन माँ, इतने पैसे तुम्हारे पास हैं कि तुम मेरी शादी कर सको? हाँ बेटी, तेरे पैदा होने के समय से ही हमने तेरे लिए कुछ पैसे जमा करने शुरू कर दिए थे। पर माँ, मुझे अभी शादी नहीं करनी, मैं पढ़ना चाहती हूँ, कुछ बनना चाहती हूँ। पर बेटी, तू शादी के बाद भी तो पढ़ सकती है। मटकी कहती है, ठीक है माँ, अगर तुम्हारी यही इच्छा है तो ठीक है, मैं शादी के लिए तैयार हूँ। शाम को मटकी के पिताजी भी घर आ जाते हैं और वो मटकी से कहते हैं,
देख मटकी बेटी, मैंने तेरे लिए एक अच्छा सा लड़का ढूंढा है। कल वो तुझे देखने आने वाले हैं, जरा अच्छे से तैयार हो जाना।
मटकी ठीक है कहकर वहां से चली जाती है। अगले दिन कुछ लोग मटकी के घर आते हैं, पर घर की हालत देखकर वो थोड़ा हिचकते हैं और आपस में बातें करते हैं।
जरा इनके घर के हालात तो देखो, इनसे रिश्ता जोड़ेंगे तो हमें अपने लड़के के लिए तो यहाँ से कुछ नहीं मिलने वाला।
इतने में मटकी की माँ मटकी को लेकर आती है। मटकी ने भी पुराने कपड़े ही पहने थे। वो सब आपस में बातें करने लगते हैं। इतने में मटकी कहती है, देखो जी, आप सब यहाँ पर आए हैं, हम बहुत गरीब हैं, हमारे पास आप लोगों को दहेज में देने के लिए कुछ भी नहीं है, बाद में मत कहना कि कुछ नहीं मिला। ये सुनकर सब लोग हंसने लगते हैं।
अच्छा बेटी, कुछ अपने बारे में बताओ।
मेरा नाम सुमन लता है और मेरे माँ बाप मुझे प्यार से मटकी कहते हैं। मैंने बारहवीं क्लास फर्स्ट क्लास में पास की थी और अब ग्रेजुएशन कर रही हूँ फाइनल ईयर। मटकी की माँ उसे बैठने के लिए और चुप रहने के लिए कहती है, लेकिन मटकी थी कि बोलती ही चली जाती है। कुछ देर बाद वो लोग कहते हैं,
देखो जी, हमें आपकी लड़की पसंद है, लेकिन एक बार हम अपने बेटे से आपकी बेटी को मिलवाना चाहते हैं। कल हम उसे आपके घर भेज देंगे, फिर उसके बाद ही हम कुछ फैसला करेंगे।
ऐसा कहकर वो सब चले जाते हैं। उनके जाने के बाद मटकी की माँ मटकी से कहती है, अरे मटकी, तुझे अकल है कि नहीं? ऐसे बात करता है क्या कोई लड़के वालों के सामने? अरे माँ, वो भी तो इंसान ही लग रहे थे, मैंने कौन सा गलत बोला? जो सच था वही बोला। कुछ देर तक उनकी बातें ही चलती रहती हैं, फिर रात हो जाती है। अगले दिन सुबह कैलाश मटकी से मिलने आता है। वो मटकी को देखते ही पसंद कर लेता है।
क्या तुम मुझसे कुछ पूछना चाहती हो या कुछ कहना चाहती हो?
मैं बहुत पढ़ना चाहती हूँ, क्या आप मुझे आगे पढ़ने देंगे?
क्या तुम परिवार को संभालते हुए पढ़ाई के लिए समय निकाल लोगी?
हाँ, आप वो सब मुझ पे छोड़ दो, वो सब मैं मैनेज कर लूँगी।
तो फिर ठीक है, मुझे भी तुम्हारे पढ़ने से कोई प्रॉब्लम नहीं है।
और कुछ दिनों में उनकी शादी की तैयारी शुरू हो जाती है। लड़के के घर तो बड़ी धूमधाम से तैयारी चल रही थी, पर मटकी के घर कुछ खास नहीं हो रहा था क्योंकि उनके पास ज्यादा पैसे नहीं थे। उन्होंने बस गिने चुने लोगों को ही शादी पर बुलाया था। घर भी कुछ खास नहीं सजाया था। मटकी को लग ही नहीं रहा था कि उसकी शादी है। मटकी की एक सहेली की भी शादी होने वाली थी, पर उसके माँ बाप तो थोड़ा अमीर थे, तो उन्होंने अपने घर को बहुत सुंदर तरीके से सजाया था। दूर से ही लग रहा था कि शादी वाला घर है। मटकी को ये देखकर अपनी गरीबी का एहसास हो रहा था। पैसे की कमी की वजह से मटकी अपने लिए कुछ खास कपड़े नहीं खरीद पाई थी। जैसे तैसे करके मटकी की शादी हो जाती है। ये लीजिए बाबूजी चाय, और मम्मी जी ये आपकी चाय।
वाह वाह बहू, बहुत ही बढ़िया चाय बनाई है तुमने।
मटकी ससुराल में सुबह से उठकर काम में लग जाती थी और समय निकालकर वो पढ़ाई भी कर लेती थी। ससुराल पहुंचकर कुछ ही दिनों में मटकी ने सबका दिल जीत लिया था। सब उससे खुश थे। वो इस बात को भूल गए थे कि मटकी बहुत गरीब थी, लेकिन उसकी सास को ये बात अब भी खटक रही थी कि मटकी के घर से उसे कुछ नहीं मिला, तो उसके दहेज के लिए मटकी को परेशान करना शुरू कर दिया था। वो दिन रात मटकी को ताना देती रहती थी। कैलाश अपनी नौकरी की वजह से दूसरे शहर जाता रहता था और हफ्ते में संडे के दिन ही वो मटकी के साथ रहता था। इसीलिए उसने अभी तक कैलाश को कुछ भी नहीं बताया था।
एक बार कैलाश के शहर जाने के बाद मटकी घर का काम कर रही थी। अरे बहू, कहाँ रह गई अभी तक? खाना नहीं बनाया तूने? पता नहीं क्या करती रहती है। बन गया माँ जी, बस अभी लेकर आती हूँ। मटकी खाना लेकर अपनी सास के पास जाती है तो वो खाना नीचे गिरा देती है और मटकी को बहुत बुरा भला कहती है। ये कैसी सब्ज़ी बनाई है? क्या तेरी माँ ने तुझे यही बनाना सिखाया है? देख, इस घर में रहना है तो अच्छे से खाना बनाना सीख ले, वरना तुझे तेरी माँ के पास भिजवा दूँगी। अब उसकी सास उसको हर बात में टोकने लगी थी। सुबह से रात तक उसको बुरा भला कहती रहती थी। मटकी बहुत दुखी रहने लगी थी और एक दिन उसकी सास ने उसको इतना कुछ कहा कि वो परेशान होकर अपने घर वापस आ जाती है। घर पहुंचकर वो अपने माँ बाप को सारी बात बता देती है। मटकी के पिताजी कहते हैं,
मुझे माफ़ कर दे मटकी बेटी, मैंने तुझे गलत लोगों के हाथ दे दिया। मुझे तो बाद में पता चला कि वो लोग अच्छे लोग नहीं हैं।
हाँ हाँ मुझे तो बस पहले से ही शक था कि कोई बिना कुछ लिए दिए एक गरीब से शादी कैसे कर सकता है। पर हम भी क्या करते, मजबूर थे, कुंवारी लड़की को कब तक घर में बैठाकर रखते। इतने में मटकी कहती है, माँ, अब तो तू बहुत खुश होगी ना कि तेरी गरीब बेटी की भी शादी हो गई और टूट भी गई। नहीं नहीं बेटी, ऐसी बातें मत कर। मटकी घर से बाहर चली जाती है और शाम को घर वापस आती है और अपनी माँ से कहती है, माँ, मैं पढ़ना चाहती हूँ। हम जैसे गरीब लोगों को सरकार पैसे देती है पढ़ने के लिए। मैं शहर जाकर पढ़ूँगी, क्योंकि यहाँ तो लोग मुझे कुछ करने ही नहीं देंगे। उसकी माँ कहती है, ठीक है बेटी, जैसा तुझे ठीक लगे तू वैसा कर। मटकी शहर चली गई और उसने वहाँ पर बहुत मेहनत की और कुछ समय बाद जब वो लौटी तो वो एक स्कूल टीचर बन गई थी। उसकी माँ ने जब ये देखा तो उसे अपनी गरीब बेटी पर बड़ा गर्व हुआ। अब उसकी बेटी गाँव के गरीब बच्चों को पढ़ाने का काम करने लगी और कुछ दिनों में ही उसकी गरीबी दूर हो गई थी। एक दिन की बात है, मटकी स्कूल में पढ़ाकर वापस अपने घर जा रही थी कि तभी उसका पति कैलाश वहाँ से जा रहा था। वो मटकी को पहचान लेता है और उसके पास आकर उससे माफ़ी माँगता है और फिर वो मटकी को अपनी कहानी सुनाता है कि अब वो अपने माँ बाप से अलग रहता है, क्योंकि जब उसे पता चला कि उसकी माँ ने तुम्हारे साथ इतना गलत किया था तो उसने भी उसी दिन अपने घर को छोड़ दिया। वो कहता है कि वो उसे तब से ढूंढ रहा है और वो मटकी के साथ रहना चाहता है, लेकिन मटकी नहीं मानती। देखिए, मैं अब आप, आपके साथ नहीं जा सकती। मेरे बूढ़े माँ बाप हैं, मुझे उनकी देखभाल करनी है, मैं उनको नहीं छोड़ सकती, इसलिए अच्छा यही होगा कि आप यहाँ से चले जाएँ। और वो वहाँ से आगे अपने घर की तरफ़ चली जाती है।
फिर कैलाश मटकी के घर जाता है और उसके माँ बाप से माफ़ी माँगता है और उसके माँ बाप उसे माफ़ कर देते हैं और अपनी बेटी को समझाते हैं।
देख बेटी मटकी, जवाई जी अगर इतना बोल रहे हैं तो तुमको इनके साथ चले जाना चाहिए। बेटा, हम तो बूढ़े हो गए हैं, आज हैं कल नहीं, लेकिन तुम्हारी तो अभी पूरी ज़िंदगी पड़ी है बेटी।
चाहे कुछ भी हो बापू, लेकिन मैं आपको अकेले छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगी।
ठीक है मटकी, अगर तुम यही चाहती हो तो हम यहीं पर रहेंगे। जब तक तुम्हारे माँ बापू हैं, तब तक हम दोनों यहीं पर रहेंगे।
मटकी भी मान जाती है और वो दोनों खुशी खुशी साथ रहने लग जाते हैं।